बिस्मिल्लाहिररहमान रहीम, असलाम अलेकम दोस्तों दोस्तों ये मेरे पास जो कंपोनेट आप देख रहे हैं इससे बहुत सारे लोग familiar होंगे ये योग कहलाता है, टेलिविजिन का योग है जो CRT टेलिविजिन है कि आप दोस्तों के सामने एक वीडियो योग के हवाले से ले किया हूँ और योग के बारे में कुछ आपको बताऊँ ये electromagnetic device है electromagnetic क्यों है कि इसमें बिजली गुजरती है और ये कोहल जो है ये magnet बन जाते हैं, और वो बिजली किसे साबसे होती है इसमें दो किसम की power गुजरती है दो किसम के signal इसमें महया किये जाते हैं एक होता है vertical का signal दूसरा होता है horizontal का signal vertical तस्वीर की ये लामूदी है उन्चाई वो बनाती है और horizontal उफ की या horizontal इस तरह से जो line होती है ये बनाती है तो ये चीज़ बनाने के लिए ये कोईल इस्तेमाल होती है अगर आपका vertical खराब हो जाए तो TV में एक line ऐसे पैदा हो जाएगी और अगर आपका horizontal खराब हो जाएगी तो एक ऐसी खड़ी line आपके television में आएगी यानि तस्वीर पैलीगी नहीं यह vertical नहीं पैलीगी और यह horizontal नहीं पैलीगी तो जिसका fault होगा उसी के correspondence खराब हो जाएगी तो इसका इसके बारे में यह तफसील मैं आपको दे दी अब इसके बारे में कुछ और इसकी चीज़े हैं जैसे कि यह coil है इसके अंदर देखें तो यह अंदर फिर इस लग लगी हुई है इसको घुमा के तस्वीर की geometry को set किया जाता है कुछ यहां पर potentiometer दिये हुए है इन potentiometer की जरिए आप इसकी adjustment कर सकते हैं तस्वीर की geometry adjustment होती है कुछ में यहां पर कुछ दिया होता है बहराल जहां कई भी हो आप उनको adjust कर सकते हैं एक इसमें यह ring दीवी है दो rings है यह देखें एक अंदर की तरफ यह ring है यह दो है डबल है यह देखें इन से भी purity और तस्वीर की geometry adjustment होती है इदर और भी होती है चार पांच ring होती है उनसे भी adjustment होती है इदर एक और coil दीवी है यह भी adjustment के लिए है लेकिन यह pre-adjusted है इसको दुबारा नहीं किया जाता बस जो है वो है अच्छा अब इसकी testing की बात करते हैं testing में इसके दो आते हैं एक आपका vertical है एक horizontal है यह अंदर वाली जो पिने है यह TV में इस तरीके से लगा होता है कि अकर उसकी guardan पीछे की तरफ है picture tube आगी की तरफ इसकी screen है तो यह इस तरीके से लगा होता है तो यह जो आगे वाली पिने है यह vertical की होती है जो पीछे वाली पिने है यह horizontal की होती है अब हम meter पर test करते हैं, test करके मैं आपको दिखाता हूँ, test करने के लिए तरीकार यह है कि आप meter को ohm range पर कीजिए या even आप continuity भी कर सकते हैं, तो हम इसको continuity पर कर देते हैं, यह देखे हैं हमने इसको continuity भी किया तोड़ा सा मैं कोशिश करता हूँ कि मीटर की स्क्रीन आपको नजर आए इस तरीके से कर लेता हूँ आप देखें मीटर के दोनों प्राव उठाइए और पहले ये वर्टिकल का चेक कीजिए ये देखें तकरिवन 1.7, 1.8 बता रहा है मुझे ये ठीक की अलामत है बीब सनाई दे रही है और इसके अलावा ये बता रहा है 1.8, 1.7 की रिजिस्टन्स शो कर रही है अच्छा उसके बाद वर्टिकल की चेक करते हैं ये पीछे वाले होरिजॉंटल होते हैं ये देखें ये 10 इसके रिजिस्टन्स ज्यादा है 10 आम तक की रिजिस्टन्स है क्योंकि इस पर ज्यादा वोल्टिज अपलाई किया जाते है इसलिए इसके रिजिस्टन्स ज्यादा होती है ज्यादा कोयल होती है और जो वर्टिकल है इसके अंदर कम कोयल होती है कम वोल्टिज अपलाई कि कोयले शार्ट हो जाएं अंदर, रिजिस्टन्स बहुत कम हो जाएं, तो तस्वीर खराब हो जाती है, ओपन हो जाएं तो बिलकुल आपकी लाइन आ जाएगी, तो फिर आप इस तरीकी से इडेंटिफाई कर सकते हैं अपने मीडर की मदद से, तो ये एक रिपेर के लिए एक दिया, दोस्तों अमीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई है, लाइक कीजिए, चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कीजिए, रेड बटन, और इसके बाद बेल आइकॉन, घंटी इसको भी बजा दीजिए, साथ में आल पे क्लिक कीजिए, ताकि आ आपको हमरी नोटिफिकेशन मिलती रहें, और आप ऐसी बहतरीन किसम की वीडियो से फादा उठा सकें, देखने के लिए बहुत शुकरिया,